Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे हैं। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी how to do black smokey eyes और बहुत ही इजी वे में मैं आपको बताऊंगी आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि when it comes to smokey eyes black colour से खेलना आसान नहीं होता है। अगर वो थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हो गया तो हमारा पूरा लुक ख़राब हो सकता है। So we have to be very careful. So आज कैसे क्या किया है वो सारी स्टेप बाय स्टेप आपको मैं दिखाऊंगी कैसे मैंने ये लुक क्रिएट किया है। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो करना वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। सो, चलिए without wasting any more time video को शुरू करते हैं।
हाय गाइस, सो मेरा फेस एकदम क्लीन है। सो चलो मेकअप शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं लगाऊंगी प्राइमर। प्राइमर के लिए यहाँ पे मैं BLUE HEAVEN का प्राइमर लगा रही हूँ। सिलिकॉन बेस्ड है, अफोर्डेबल है, अच्छा है। प्राइमर क्या करता है कि ये आपकी स्किन को मेकअप के अगेंस्ट प्रोटेक्शन देता है और जो भी आपके पोर्स विजिबल होते हैं उनको ब्लर कर देता है। सो प्राइमर लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको अच्छे से आप अपनी फिंगर्स की हेल्प से ब्लेंड कर लें फुल फेस पे और दो मिनट का वेट करें और उसके बाद अपना फाउंडेशन लगाएं। फाउंडेशन के लिए यहाँ पे मैं लैक्मे का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। फॉर बिगनर्स ये फाउंडेशन बहुत अच्छा है, अफोर्डेबल है, मीडियम कवरेज देता है। But the only thing that I don't like about this foundation is कि ये बहुत ज़्यादा हार्श स्मेल वाला है। लाइक like, मेरी आइज़ वाटरी है तो मेरी आइज़ पे पानी आ जाता है जब भी मैं इसको लगाती हूँ। अगर आपकी आइज़ वाटरी नहीं है तो आपको ये फाउंडेशन सूट कर जाएगा। आफ्टर this यहाँ पे मैं कंसीलर लगा रही हूँ अपनी आईलिड पे। फॉर uh, दैट uh, यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ Maybelline Fit Me का कंसीलर और इसको अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी और बहुत ही हल्के हल्के हाथों से आपको करना है। इससे क्या होगा कि हम जो भी आई शेडो लगाएंगे उनके जो कलर्स है वो बहुत अच्छे से उभर के दिखेंगे, इसीलिए हम आई बेस लगाते हैं। और या अब मैं अपने कंसीलर को सेट कर लूँगी जो मैंने आईलिड पे लगाया था कॉम्पैक्ट की हेल्प से। यहाँ पे मैं NY BAE का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ। ये भी अफोर्डेबल है, आपको पर्पल की साइड पे मिल जाएगा। आईलिड को सेट करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद मैं करूँगी आईब्रोज़ को फिल। फॉर that यहाँ पे मैं KISS BEAUTY का long wear gel eyeliner use कर रही हूँ। ये मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा था और इसमें मुझे black एंड ब्राउन दोनों जेल आईलाइनर्स मिले हैं। अफोर्डेबल है तो आप ले सकते हैं। ये आपका एज अ जेल आईलाइनर तो काम करेगा ही, साथ में आप इससे अपनी आईब्रोज़ को भी फिल कर सकते हैं।
मेक श्योर करें कि आप जब भी अपनी आईब्रोज़ को फिल करें तो आप ब्राउन कलर से करें, आपकी जो आईब्रोज़ हैं वो नेचुरल लगेंगी। एक सेपरेट वीडियो आएगा कि आप अपनी आईब्रोज़ को केक बेस से और जेल बेस से कैसे फिल कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने एक एंगुलर ब्रश की हेल्प से एक आ, आ, उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, सॉरी उसको फिल कर लिया है, शेप दे दी है अपनी आईब्रोज़ को, आप डिफरेंस देख सकते हैं। इसके बाद हम अपना आई लुक शुरू करते हैं। फॉर that यहाँ पे हमें काजल की नीड होगी, कोई सा भी काजल हो, आपको आपको उसकी हेल्प से एक मोटा आईलाइनर ड्रॉ करना है। आपको नीट एंड क्लीन होने की नीड नहीं है क्योंकि हमें इसको स्मज ही करना है। यहाँ पे मैं एक ईयरबड की हेल्प से इसको स्मज कर रही हूँ, बिल्कुल वेट नहीं करना है, फटाफट आपको इसको स्मज करना है, अदरवाइज़ सूख जाएगा आपका काजल, फिर वो स्मज नहीं होगा। जितना आपसे स्मज हो उतना ही करें, अपनी आइज़ को हर्ट ना करें, क्योंकि इसके ऊपर भी हम अभी जेल आईलाइनर लगाने वाले हैं black कलर का, इसको अभी बाद में भी हमने स्मज करना है। सो आप देखो मैं किस तरीके से कर रही हूँ। दोनों आँखों पे करने के बाद हम black कलर का जेल आईलाइनर लेंगे और उसको इसके ऊपर लगा लेंगे। आपको क्रीज के ऊपर नहीं जाना है, ठीक है। इसके बाद फटाफट मैं ईयरबड की हेल्प से इसको स्मज कर लूँगी। जितना आपसे स्मज हो उतना ही करिएगा, मैं बार बार कह रही हूँ। कई बार स्मोकी आई लुक में लोग इतना अपनी आंखों को रगड़ देते हैं कि फिर उनको चोट लग जाती है। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आप ऐसा ना करें, जितना आपको आपसे हो उतना ही करें, हल्के हल्के हाथों से आप इसको स्मज करें। और अभी आपको ये थोड़ा सा हार्श लग रहा होगा, लेकिन अभी आप देखना ये खुद ही स्मज आउट हो जाएगा। अब आपको एक black कलर का जेल सॉरी एक black eyeshadow लेना है और उसको इसके ऊपर लगा लेना है ताकि ये सेट हो जाए और black कलर और ज़्यादा उसकी पिगमेंटेशन आए। दोनों आँखों पे आपको ये लगाना है अच्छे से और इसको पूरी उसको अच्छे से कवर कर लें। अब आपको एक ब्राउन कलर लगाना है अपनी क्रीज पे, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। ब्राउन कलर अच्छे से अपनी क्रीज पे लगा लेना। और इसके बाद हमें एक ब्लेंडिंग ब्रश चाहिए इन दोनों कलर्स को आपस में मिक्स करने के लिए। ब्राउन एंड black कलर को आपस में हम मिक्स कर लेंगे हल्के हल्के हाथों से। आपको ब्लेंडिंग करनी है, ब्लेंडिंग इज़ द की. जितनी अच्छी ब्लेंडिंग होगी उतना अच्छा आपका आई लुक होता है। सो मेक श्योर करें कि आप ब्लेंडिंग में टाइम लगाएं। दोनों कलर्स को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप डिफरेंस देख सकते हैं। अब इसके ऊपर हम फिर से black eyeshadow लगाएंगे और दोनों कलर्स को आपस में मिक्स कर लेंगे और black कलर की इंटेंसिटी और बढ़ भी जाएगी, ठीक है। आप देख सकते।
अब जो भी फॉल आउट हुआ है उसको मैं क्लीन कर लूँगी। थोड़ा बहुत ही फॉल आउट हुआ था। अब इसके बाद हम करेंगे अपनी अंडर आइज़ को हाईलाइट और जब भी आप स्मोकी लुक करते हैं तो अपनी अंडर आइज़ को हाईलाइट ज़रूर करें ताकि एक ब्राइटनिंग लुक आए। और यहाँ पे मैं वही सेम कंसीलर यूज़ कर रही हूँ Fit Me foundation sorry Maybelline Fit Me concealer और उसको अपनी रिंग फिंगर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। आप कंसीलर ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। और या इसके बाद अपने कंसीलर को अंडर आइज़ को सेट करने के लिए मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ NY BAE का। इससे मेरी आँखों के नीचे क्रीज नहीं पड़ेगी। आफ्टर दिस मैं काजल यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे प्लम का। आप काजल लगा लीजिए। और दोनों आँखों में काजल लगाने के बाद हम इसको स्मज करेंगे। एक आपको स्मजर ब्रश लेना है जिससे आप अपने काजल को स्मज कर सकें। और यहाँ पे मैंने ले लिया है एक और इसको मैं हल्के हल्के स्ट्रोक्स में स्मज कर लूँगी। अब आपको एक फ्लैट ब्रश में black eyeshadow लेना है और अपनी लैश लाइन पे लगा लेना है। इसको भी हल्के हल्के स्ट्रोक्स में मैं लगा लूँगी, स्मज कर लूँगी, ठीक है। ऊपर भी स्मज लुक, नीचे भी स्मज लुक होना चाहिए। अब मैं अपने inner corners of the eyes को हाईलाइट करूँगी एक सिल्वर शेड से और इससे आपकी आइज़ एकदम ओपन अप लगेंगी और black के साथ सिल्वर बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद मैं लगाऊंगी ब्लशर। फॉर ब्लशर मैंने एक बहुत ही नेचुरल कलर का ब्लशर लिया है, कलर एसेंस का। बहुत ज़्यादा ब्लशर मत लगाइएगा, बहुत ज़्यादा ओवर हो जाएगा। बहुत हल्का सा आपको ब्लशर लगाना है, कोई भी लाइट नेचुरल कलर का, और हल्का सा, ताकि आपका आपके फेस पे ऐसा लगे कि नेचुरल पिंक टोन है। इसके बाद मैं करूँगी हाईलाइट अपने फेस को। जितने भी मेरे फेस पे हाईलाइट करने वाले पॉइंट्स हैं, जैसे कि मेरे ब्लश के ऊपर ब्लश के ऊपर लगा दूँगी मैं इसको हाईलाइट करने के लिए अपने चीक बोन्स पे, नोज़ के बीच में, centre of the nose, cupid bow, chin area और फोरहेड। अब मैं अपना लिप बाम हटा लूँगी और अब मैं लगाऊंगी लिपस्टिक। लिपस्टिक के लिए यहाँ पे मैं एक न्यूड शेड लगा रही हूँ। ये है NYKAA MOLTEN MATTE की lipstick in the shade Betty. आप कोई भी न्यूड कलर का लिप लाइनर सॉरी लिपस्टिक लगाएं क्योंकि आपने आइज़ को बोल्ड रखा है। और यहाँ पे मैं ये वाला लगा रही हूँ, आप अपनी पसंद का कोई भी न्यूड कलर लगा लें एंड आपका लुक फिर हो जाएगा कंप्लीट। इसको मैं और डार्क करूँगी।
सो, अब मैं लगाऊंगी मस्कारा। मस्कारा के लिए यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ Too Faced Better Than Sex mascara. बहुत अच्छा मस्कारा है। अगर आप फॉल्सीज लवर नहीं हैं तो फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आपको बहुत अच्छा लुक मिलेगा। आपकी लैशेस को लेंथ भी देता है, कर्ल भी देता है, वॉल्यूम भी देता है। सो, बहुत अच्छा है ये। और फॉल्सीज लगानी है, फॉल्सीज लगा दो, इसके बाद हमारा लुक हो जाएगा एकदम complete.
So this is the final look guys. I hope आप सबको पसंद आ रहा होगा। और जब भी हम अपनी आईज़ को बोल्ड रखते हैं तो अपने लिप्स को न्यूट रखते हैं, और जब हम अपनी आईज़ को लाइट रखते हैं, न्यूट्रल रखते हैं, तो अपने लिप्स को बोल्ड करते हैं। लेकिन दोनों चीज़ें कभी हैवी नहीं होती है, बोल्ड नहीं होती, कोई एक ही चीज़ हैवी होती है। सो दैट्स वाई मैंने यहाँ पे ये न्यूड कलर लगाया है। सो या मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये लुक पसंद आया होगा। ट्राई करना, कमेंट सेक्शन में लिखना, it means a lot to me. And like share subscribe करना। And yeah bye, take care.